नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। दोस्तों, gk के 50 प्रश्न लेकर आए हैं, ये प्रैक्टिस सेट पेपर है और इस प्रैक्टिस सेट पेपर में 50 प्रश्न में से आपको 20 प्रश्न सही करने हैं। जो हमारे चैनल पर पहली बार आया है उनको बता दें, रोज तीन टेस्ट होते हैं gk के, एक सुबह छह बजे, दोपहर को तीन बजे और रात को नौ बजे। आप चाहो तो तीनों अटेंड कर सकते हो या जब आपको समय मिले जैसा वैसा आप अटेंड कर सकते हो। सुबह छह बजे, दोपहर के तीन बजे और रात को नौ बजे, ध्यान रखना है टाइम। तो सबसे पहले आपको मिल जाएंगे पचास पचास क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट पेपर होगा। बीस प्रश्न यदि आपके जिस दिन सही होने लगे मतलब आपका अच्छा है, पढ़ाई अच्छी है, तैयारी अच्छी है, ठीक है। सुपरसोनिक विमान जो रहते हैं किस मंडल को हानि पहुंचाते हैं? आपको इस प्रश्न में ये आंसर देना है। ऑप्शन देखिए, क्षोभ मंडल, आयन मंडल, ओजोन मंडल या समताप मंडल। सुपरसोनिक विमान किस मंडल को हानि पहुंचाते हैं? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि जो आयन मंडल है इसको सुपरसोनिक विमान हानि पहुंचाते हैं। एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर बी आयन मंडल प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन देखिए, असम, पश्चिम बंगाल, केरल या तमिलनाडु। चाय सबसे ज्यादा कहाँ होती है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका है ये क्वेश्चन। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, आप सभी को पता होगा कि असम में चाय सबसे ज्यादा होती है। आपसे एक प्रश्न पूछ रहा हूं जो कि बिल्कुल एग्जाम में आ चुका है और आएगा भी आगे भी आपके एग्जाम में। आपको बताना कि कॉफी का सबसे ज्यादा उत्पादन किस राज्य में होता है। मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, कमेंट करके बताना है कॉफी का सबसे ज्यादा उत्पादन किस राज्य में होता है। पहला ऑप्शन है असम और दूसरा ऑप्शन है कर्नाटक। इनमें से कॉफी का उत्पादन सबसे ज्यादा किसमें होता है? आपको कमेंट करके बताना है, एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपकी तैयारी हो जाएगी। कमेंट करें, देखते हैं कितने लोग सही जवाब दे पाते हैं इस प्रश्न का कि कॉफी का उत्पादन सबसे ज्यादा कहां पर होता है। अगला क्वेश्चन है कि नेत्रावती नदी किस ओर प्रवाहित होती है? नेत्रावती नदी किस ओर बहती है, प्रवाहित होती है? दिशा बतानी है, पश्चिम, पूरब, उत्तर या दक्षिण। तो जो नेत्रावती नदी है वो नीचे की ओर बहती है, नीचे की ओर मतलब दक्षिण की ओर बहती है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, दक्षिण की ओर बहती है नेत्रावती नदी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग कहां के अधिवेशन में की गई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग किस अधिवेशन में की थी, ये क्वेश्चन है। यहां पर जो ऑप्शन दिए गए उसमें से क्या आंसर सही हो जाएगा? तो पूर्ण स्वराज की जो मांग की गई थी वो की गई थी लाहौर अधिवेशन में। ऑप्शन नंबर डी पढ़िए, लाहौर अधिवेशन, इसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है कि कंप्यूटर का आईसी चिप किसका बना होता है?
कंप्यूटर का जो आईसी चिप होता है किसका बना होता है? ऑप्शन पढ़िए, नाइक्रोम, चांदी, सिलिकॉन या फिर सोना। तो याद रखना कंप्यूटर का जो आईसी चिप होता है ये आपका सिलिकॉन सेमीकंडक्टर का बना होता है। सेमीकंडक्टर मतलब उपधातु का बना होता है। ऑप्शन नंबर सी सिलिकॉन का बना होता है कंप्यूटर का आईसी चिप। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि अमोनिया गैस को बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? अमोनिया गैस को बनाने में किसका प्रयोग करते हैं? ऑप्शन पढ़ लो एक बार। अमोनिया गैस के लिए लोहे का चूर्ण, निकेल, तांबा या फिर आयोडीन। तो अमोनिया गैस बनाने के लिए लोहे के चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए लोहे के चूर्ण का प्रयोग करते हैं अमोनिया गैस बनाने के लिए। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे बताइए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक इनमें से कौन थे? नाम पढ़िए, दादा भाई नौरोजी, ए ओ ह्यूम, महात्मा गांधी या जवाहरलाल नेहरू। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है इसकी जो स्थापना की थी, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका ए ओ ह्यूम जी ने। Option number B A O Hume के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? राज्यसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है, ऑप्शन पढ़िए, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति। राइट आंसर है उपराष्ट्रपति जो हैं ये राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं। ऑप्शन नंबर डी उपराष्ट्रपति राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं। प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किसी वस्तु का भार चंद्रमा पर क्या हो जाएगा? किसी वस्तु को चंद्रमा पर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा उसके वजन में? बढ़ जाएगा, घट जाएगा या सामान्य रहेगा? तो राइट आंसर है वहां पर घट जाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ की ग्रेविटी से वहां की ग्रेविटी कम है, इसलिए घट जाएगा वजन। एक बटे छह है वहां पर, तो घट जाएगा। Option number B right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है कि निकोटीन का मुख्य स्रोत इनमें से क्या है, आपको बताना है। निकोटीन का मुख्य स्रोत क्या है? ऑप्शन पढ़ो, चाय, कॉफी, तंबाकू या कोक। तो निकोटीन का जो मुख्य स्रोत है चाय, कॉफी, तंबाकू, कोक में से राइट आंसर हो जाएगा तंबाकू। ऑप्शन नंबर सी तंबाकू जो है ये निकोटीन का मुख्य स्रोत है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हजार gk gs के mcq question answer बनाए हैं। दस हजार gk gs के क्वेश्चन आंसर जो mcq के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो क्वेश्चन आंसर pdf है और pdf सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी।
आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ जो है आपकी वो तीन सौ रुपए की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपए में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले। बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो निन्यानवे रुपए में आपको दस हजार gk gs के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको पीडीएफ को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है। कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किसके द्वारा रखा गया था? आपको बताना है कि कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इनमें से किसके द्वारा रखा गया था। तो कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो रखा था, जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी के द्वारा रखा गया था। ऑप्शन नंबर बी दादा भाई नौरोजी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा था कांग्रेस का नाम। अगला प्रश्न है कि बेगम अख्तर का संबंध किस क्षेत्र से है, बताना है आपको। बेगम अख्तर का संबंध इनमें से किस क्षेत्र से है, जहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, तो बेगम अख्तर का जो संबंध है राइट आंसर हो जाएगा गायन शैली से है। ऑप्शन नंबर सी गायन क्षेत्र से ये संबंधित है Begum Akhtar ji. Option number C right answer है। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रग्रहण किस दिन घटित होती है, बताइए। चंद्रग्रहण किस दिन घटित होता है ये आपको बताना है। ऑप्शन देखो अमावस्या, पूर्णिमा, सप्तमी या फिर अष्टमी। तो चंद्रग्रहण जो घटित होता है ये पूर्णिमा को घटता है। ऑप्शन नंबर बी चंद्रमा पूर्णिमा को घटित होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कैनान शब्द किस खेल से संबंधित है आपको बताना है, बताइए। कैनान शब्द ये किस खेल से संबंधित शब्द है? स्नूकर, गोल्फ, हॉकी या टेनिस। तो कैनान शब्द जो है राइट आंसर हो जाएगा स्नूकर से संबंधित शब्द है। ऑप्शन नंबर ए स्नूकर से संबंधित है कैनान शब्द। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहां पर हुई थी आपको बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना इनमें से कहां पर हुई थी, जो ऑप्शन दिए गए हैं पूना, नासिक, अहमदाबाद या मुंबई। तो राइट आंसर हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी ये आपकी मुंबई में हुई है। ऑप्शन नंबर डी मुंबई में हुई है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, राइट आंसर हो जाएगा। शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग या खाने होते हैं? शतरंज, तो शतरंज में आपके जो खाने होते हैं राइट आंसर हो जाएगा चौसठ। चौसठ खाने होते हैं, आठ और आठ की पंक्तियां होती हैं, तो चौसठ खाने होते हैं टोटल। लाल फूल को हरे शीशे में यदि आप देखेंगे, कोई लाल फूल है, एक हरा शीशा लीजिए, उसमें देखेंगे तो वो फूल कैसा दिखाई देगा। तो लाल फूल को यदि आप हरे शीशे में देखेंगे तो वो काले रंग का दिखाई देगा आपको। ऑप्शन नंबर ए काले कलर का दिखाई देगा लाल फूल हरे शीशे में।
विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? आपको यह बताना है कि विश्व बैंक का मुख्यालय इनमें से कहां पर है। तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से यदि आप विश्व बैंक का मुख्यालय देखेंगे तो ये आपका स्थित है वॉशिंगटन में। ऑप्शन नंबर सी वॉशिंगटन में स्थित है विश्व बैंक का मुख्यालय। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, वॉशिंगटन। अगला प्रश्न है कि बांग्लादेश की संसद को क्या कहा जाता है? बांग्लादेश की संसद को क्या कहा जाता है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश की संसद को जातीय संसद कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए, बांग्लादेश की संसद को जातीय संसद कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि सिखवाद का पतन किस सदी में हुआ था? आपको बताना है। सिखवाद का जो पतन हुआ था इनमें से किस सदी में हुआ था, क्या आंसर हो जाएगा? तो याद रखिएगा सिखवाद का जो पतन हुआ था ये पंद्रहवीं सदी में हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका सी, पंद्रहवीं सदी राइट आंसर हो जाएगा सिखवाद के पतन के लिए। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ब्लैक पैगोडा का मंदिर किस राज्य में स्थित है? बताओ। ब्लैक पैगोडा इनमें से किस राज्य में ब्लैक पैगोडा का मंदिर स्थित है? ऑप्शन पढ़िए, बिहार, उत्तर प्रदेश, असम या फिर उड़ीसा। तो राइट आंसर हो जाएगा ब्लैक पैगोडा का जो मंदिर है ये आपका उड़ीसा राज्य में है। ऑप्शन नंबर डी उड़ीसा राज्य में है ब्लैक पैगोडा का मंदिर। किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है बताइए। इनमें से कौन सा रंग है जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा? हरा, लाल, पीला या नीला? राइट आंसर हो जाएगा लाल। ऑप्शन नंबर बी लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा। ऑप्शन नंबर बी लाल रंग राइट आंसर है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी आपको बताना है, बताइए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो आपको ऑप्शन दिए गए इनमें से कब हुई थी, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा 28 दिसंबर 1885। 28 दिसंबर 1885 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कुनैन किससे प्राप्त किया जाता है बताइए। कुनैन इनमें से किससे प्राप्त किया जाता है, क्या हो जाएगा आंसर? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं जो कुनैन है ये आपका सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर सी पढ़िए, सिनकोना की छाल, इससे जो है आपका कुनैन प्राप्त होता है, राइट आंसर हो जाएगा सिनकोना की छाल। सर्वाधिक मात्रा में भूपर्पटी पर पाए जाने वाला तत्व बताइए इनमें से। <clears throat> भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, हीलियम या ऑक्सीजन। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका इस प्रश्न के लिए ऑक्सीजन। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी, ऑक्सीजन भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है, ऑप्शन नंबर डी। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहां स्थित है बताना है आपको।
बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन पढ़ो कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, राजस्थान या मध्य प्रदेश। तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान ये आपका कर्नाटका में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए कर्नाटक प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान के लिए। अगला क्वेश्चन है कि न्यूट्रॉन कैसा कण है, आपको बताना है। न्यूट्रॉन इनमें से कैसा कण है? तो न्यूट्रॉन जो ऑप्शन दिए गए हैं, न्यूट्रॉन पर कोई भी आवेश नहीं होता, ना धन ना ऋण, ना धनात्मक है ना ऋणात्मक है, आवेशहीन कण है। ऑप्शन नंबर यहां पर आपके लिए ए प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ये आवेशहीन कण होता है न्यूट्रॉन, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि अधिकांश मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं, आपको बताना है। अधिकांश जो मौसमी घटनाएं हैं किस मंडल में घटित होती हैं? ऑप्शन पढ़ो, आयन मंडल, समताप मंडल, बहिर्मंडल या क्षोभ मंडल। तो अधिकांश जो मौसमी घटनाएं हैं ये आपकी क्षोभ मंडल में घटित होती हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, अधिकांश मौसमी घटनाएं क्षोभ मंडल में घटित होती हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में संघ शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है? संघ शासित कुल प्रदेश भारत में कितने हैं? आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन, इसका आंसर आप कमेंट करके बताओगे कि संघ शासित प्रदेश या केंद्र शासित प्रदेश, जैसे कि आपका दिल्ली हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, है ना, ये सब टोटल केंद्र शासित प्रदेश या संघ शासित प्रदेश भारत में कितने हैं? कमेंट करके इसका आंसर आपको बताना है। आठ पांच नौ सात छह कितने हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए संघ शासित प्रदेश, ठीक है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन देखो, माल प्रभा परियोजना इनमें से कहां पर स्थित है, आपको बताना है। माल प्रभा परियोजना कहां पर स्थित है? ऑप्शन देखो, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, राजस्थान या मध्य प्रदेश। तो माल प्रभा परियोजना कर्नाटक राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए कर्नाटक में है माल प्रभा परियोजना, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे, आपको बताना है। कृष्णदेव राय इनमें से किसके समकालीन थे? अकबर, बाबर, हुमायूं या जहांगीर? तो कृष्णदेव राय जो थे ये बाबर के समकालीन थे। ऑप्शन नंबर यहां पर भी बाबर, इनके समकालीन थे Krishnadeva Raya. Option number B बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कृष्णदेव राय के लिए। अगला प्रश्न है कि पंजशीर घाटी कहां पर स्थित है? ऑप्शन पढ़िए, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश या भूटान। पंजशीर घाटी कहां पर स्थित है? तो पंजशीर घाटी जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा, यह है आपके अफगानिस्तान में। ऑप्शन नंबर बी अफगानिस्तान में स्थित है पंजशीर घाटी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
फुटबॉल में कौन सा गैस भरी होती है फुटबॉल के अंदर? यहां पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से बताना है ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या हीलियम। <clears throat> तो फुटबॉल में जो गैस भरी आती है वो है आपकी helium gas. Option number D पढ़िए, हीलियम गैस जो है फुटबॉल में भरी आती है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। पागल बादशाह के नाम से किसे जाना जाता था बताइए? पागल बादशाह, इनमें से किसको पागल बादशाह के नाम से जाना जाता था? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं पागल बादशाह के नाम से राइट आंसर हो जाएगा। देखो ऑप्शन पढ़ो, बलबन, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक और सिकंदर शाह लोधी। राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक, एमबीटी। मोहम्मद बिन तुगलक या एमबीटी, इसको पागल बादशाह के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा, Mohammad bin Tughlaq. Option number C प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से किसकी इकाई है इलेक्ट्रॉन वोल्ट? विद्युत ऊर्जा, शक्ति, कार्य या विभवांतर। तो राइट आंसर है इलेक्ट्रॉन वोल्ट आपकी विद्युत ऊर्जा की इकाई है। ऑप्शन नंबर ए विद्युत ऊर्जा की इकाई है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधे का विकास सबसे अधिक किस ऋतु में होता है? पौधे का विकास सबसे अधिक इनमें से किस ऋतु में होता है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो पौधे का विकास सबसे ज्यादा जो होता है, आपको भी पता होगा कि बारिश के मौसम में, वर्षा ऋतु में पौधे का विकास सबसे अधिक होता है। ऑप्शन नंबर सी वर्षा ऋतु प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोधी वंश का आखिरी शासक इनमें से कौन था जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो लोधी वंश का आखिरी शासक, नाम पढ़ो, सिकंदर लोधी, इब्राहिम लोधी, बहलोल लोधी या खुशरब शाह। क्या हो जाएगा राइट आंसर? राइट आंसर है आपका इब्राहिम लोधी। लोधी वंश का आखिरी शासक था Ibrahim Lodhi. Option number B बिल्कुल सही आंसर है इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है कि सैयद वंश के संस्थापक इनमें से किसको माना जाता है बताइए? सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो सैयद वंश का जो संस्थापक था वो था आपका Khizr Khan. Option number A Khizr Khan, ये सैयद वंश का संस्थापक था। ऑप्शन नंबर यहां पर ए प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। कार्ल मार्क्स किस देश से संबंधित है बताइए? कार्ल मार्क्स किस देश से संबंधित है? फ्रांस, जर्मनी, यूनान या फिर कनाडा। तो कार्ल मार्क्स जो है ये आपका जर्मनी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी जर्मनी से संबंधित Karl Marx, option number B प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय रेल संग्रहालय कहां पर स्थित है? तो भारतीय रेल संग्रहालय ये आपका जो ऑप्शन दिए गए हैं कोलकाता, नई दिल्ली, मुंबई और मुगलसराय में से राइट आंसर हो जाएगा। नई दिल्ली में है भारतीय रेल संग्रहालय, ऑप्शन नंबर बी नई दिल्ली राइट आंसर है।
गुलाम वंश का संस्थापक किसे माना जाता है बताइए। गुलाम वंश का संस्थापक इनमें से किसको माना जाता है? तो गुलाम वंश के संस्थापक के रूप में Qutubuddin Aibak, option number C बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। गुलाम वंश का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आने वाले इतिहासकार का नाम बताइए। मोहम्मद गजनवी के साथ इनमें से कौन आया था, नाम पढ़ लो, अल बरूनी, मैगस्थनीज, डाइमैक्स या टॉलमी। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद गजनबी के साथ अल बरूनी आया था, ऑप्शन नंबर ए अल बरूनी आया था मोहम्मद गजनबी के साथ भारत, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है? तो अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि भारत में आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जब भारत आजाद हुआ था तो उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, आपको यह बताना है। नाम पढ़ लो, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सुभाष चंद्र बोस जी, जे बी कृपलानी जी या फिर महात्मा गांधी जी। आजाद होने के समय क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिया गया है उसमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा उस समय थे आपके जे बी कृपलानी जी कांग्रेस के अध्यक्ष, option number C J B Kripalani ji Congress के उस समय अध्यक्ष थे। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि संगमरमर का सूत्र क्या होता है बताइए। संगमरमर जो होता है उसका सूत्र क्या होता है? एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो संगमरमर का सूत्र होता है आपका C A C O three, option number A C A C O three, option number A यहां पर राइट आंसर हो जाएगा संगमरमर का सूत्र। अगला क्वेश्चन है कि तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था, बताना है आपको। तुगलक वंश का आखिरी शासक कौन था, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो तुगलक वंश का आखिरी शासक था आपका Nasiruddin Mahmud, option number C Nasiruddin Mahmud, ये तुगलक वंश का आखिरी अंतिम शासक था, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है बताइए। अर्ध विकसित बच्चे को इनमें से कौन जन्म देता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं तो अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है kangaroo, option number C kangaroo जो है ये अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है, ऑप्शन नंबर सी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा स्तनधारी या मैमल कौन है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से सबसे बड़ा स्तनधारी या मैमल कौन सा है? तो सबसे बड़ा स्तनधारी या मैमल, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं यह क्वेश्चन, सबसे बड़ा स्तनधारी या मैमल कौन सा है? तो सबसे बड़ा स्तनधारी या मैमल है आपका blue whale, option number A blue whale यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। दिल्ली सल्तनत के तहत कुल कितने राज वंशों ने शासन किया था? तो दिल्ली सल्तनत में टोटल पांच राजवंशों ने शासन किया था, ऑप्शन नंबर बी पांच राजवंश थे दिल्ली सल्तनत के तहत, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है।
सबसे कम वन किस राज्य में पाए जाते हैं बताइए। सबसे कम वन, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए हैं किस राज्य में पाए जाते हैं, तो सबसे कम वन पाए जाते हैं आपके हरियाणा राज्य में। ऑप्शन नंबर डी, हरियाणा राज्य में सबसे कम वन पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर है। गुलाम वंश का अंतिम शासक इनमें से कौन था, आपको बताना है। गुलाम वंश का आखिरी शासक कौन था? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा क्यूमर्स, ऑप्शन नंबर बी। गुलाम वंश का आखिरी शासक था क्यूमर्स, option number B right answer है। किस संविधान संशोधन विधेयक द्वारा संसद ने मतदान की आयु को 21 से 18 वर्ष कर दिया, 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया? तो याद रखना, इस प्रश्न का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। मैं आपको दो ऑप्शन दे देता हूं, पहला है इकसठवां संविधान संशोधन, दूसरा इकहत्तरवां संविधान संशोधन। ए और सी में से कोई एक आंसर सही है, कमेंट करके बताना है कौन सा आंसर सही है। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा, पूरा वीडियो देखा है तो हमें कमेंट करके बताइए आपने पूरा वीडियो देखा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना यदि अभी तक नहीं किया। चैनल पर पहली बार आए हो, रोज ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हो, पढ़ना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हमने बहुत मेहनत करके आपके लिए जैसे ये 50 क्वेश्चन पढ़ाए हैं, ऐसे 10,000 क्वेश्चन निकाले हैं, टोटल 10,000 क्वेश्चन है। आप में से जिसको भी वो पीडीएफ चाहिए व्हाट्सएप पर वो पीडीएफ मिल जाएगी। नीचे दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर लेना, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट हमें व्हाट्सएप पर शेयर कर देना, व्हाट्सएप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। दोस्तों आपको बता दें कि ऐसे क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलेंगे, इतने शानदार क्वेश्चन है, ठीक है। और सिलेक्टेड क्वेश्चन है, तीन सौ रुपए की पीडीएफ है, लेकिन आपको निन्यानवे रुपए में दी जा रही है, तो जरूर परचेज कर लेना क्योंकि फिर से तीन सौ रुपए की हो जाएगी, अभी निन्यानवे रुपए में आपको मिल रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।